हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो माई यूटूब चैनल जैश्री राम तो आज हम निकल रहे हैं सतना के लिए और सतना का व्यूद आपको दिखाएंगे हम एक्चुली में जा रहे हैं पाठक उस्पिटल मेरी काफी महिने से तबियत खरापती तो वही सोची मैं दिखवा लूँ तो आपको वहां का व्यूद जरूर दिखाओंगी ओके सो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते कितना प्यारा व्यू है और कितने अच्छी हर्याली हैं आज के डेड़ में कहां मिलती हैं इतनी प्यारी प्यारी हर्याली देखने को आज के जनरेशन में सब पेड़ पॉदे आ रही है देखिए स्टाइल सहचादे सहब की है रीवा सतना की रोड नेशनल हाइवे खराब होने के कारण हम लोग दूसरी दस्ता से आए थे और दूसरी दस्ता भी बहुत जादा खराब थे अचिन जी की गाड़ी भी गंदी हो गई इसलिए अचिन जी का थोड़ी मुह बना हुआ है उन्हें गुस्ता आ रही उनकी गाड़ी गंदी हो गई तो अपनी गाड़ी में बहुत सफाई रखते हैं मुझे ओवर वाइस इसलिए करनी पड़ी क्योंकि कॉपीराइड क्लेम आ जाता है और गाड़ी में बहुत ज्यादा बहुत तेज से अचिन जी अचिन जी को पहुचने वाले से फिर अचिन जी बोले के पहले वह अपने लिए कपड़े ले ले फिर जाएंगे क्योंकि मेरा ब्लेड टेक्ट बगआरा होने लगेगा तो फिर वहां से ऐक्सरे भी लिएढiscर तो हुने लगेगा तो वहां से फिर फश्र gefव क्विडी जादा लगता चسم कर रहे तक ता ने में हम लोग चल दिए अचिन को लोवर टिशिट लेने दुकान की वीडियो मैं नहीं बना पाई क्योंकि मैं थोड़ी बीजी हो गई थी वहाँ तबियत मेरी बहुत ज़्यादा खराब हो रही है खासी मिल बंदी नहीं हो रही थी इसलिए हम लोग को सेडेनली जाना पड़ा दिखवाने यहां रात में बहुत अच्छा बेउ दिखता है यहां ती रंगा की लाइट लगी हुई ती रंगा कलर की सभी कलर की लाइट आप लोग कमेंट में बताईए कि सतना रीवा मर पाटन मेहर वाली कि यह कौन से नदी है मादवगर में यह लास्ट के वीडियो था तो मैंने सपीराइट म्यूजिक आथा जैस्री राम मिल गाड़ी में दिखा हुआ है हम लोग पहुंच गए है पाठक होस्पिटल यह यहां पे हम लोग की कट रही है परची काफी भीड होने के कारण अचिन जी पैसे ने लिए थे वहां फोन पे वगएर हो नहीं रहा था मैं गई अथिकार में पैसे ने अब देख सकते हैं आप लोग भीव यहां पर मेरा वेट हो रहा था चेक आचिन जी कर रहे था अपना नाप कर रहे था अब काफी बोर हो रही थी देखिए काईस मेरा ब्लड टेस्ट हुआ है हो रही है पहुँ जादा बोर और यहां पर मेरा हुआ है एक्सरे मेरे एक्सरे में निकला कुछ नहीं है बर हलका थोड़ा बहुत इंफेक्शन है देखी कितनी ज़्यादा भीड है पाठक हॉस्पिटल में मैंने भूख लगी तो खाई थोड़ी से फुल की अपनोरों आप चले गए हैं हम लोग कप्रे लेके जा रहे हैं काफी ज़्यादा इस्टगल करना पड़ रहा है बहुत ज़्यादा मैं अब घर आ चुकी हूँ काफी ठकावट लग रही है मैंने सोचा कि काफी खासी भी आ रही है तब यह बहुत ज़्यादा वेक्नेस भी लग रही है ब्लॉक तो आठ डालने का बिल्कुल मन नहीं था लेकिन डालना पड़ेगा क्योंकि अब मैंने सुरू ही किया है तो बहुत आगे तक जाओंगी भी पूरा भरोसा है और तबियत की तो तबित्तों खराब होती रहती है ठीर होती रहती है कोई बात नहीं चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में जैसरे राओं धन्नवाद